हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की एमसीक्यू सीरीज है और इसमें मैं इग्नू के जो भी sociology की बुक्स होती हैं उससे पहले पे उसको रीड करती हूँ, फिर दस प्रश्नों को एमसीक्यू के फॉर्म में बनाती हूँ और उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ये मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि ये दस प्रश्न जो होते हैं इस सीरीज़ में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं, अपने आप में यूनिक होते हैं। तो मेरा आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि पहले आप लोग इन प्रश्नों को पढ़िए, समझिए और ये मान के चलिए कि आप लोग एक टेस्ट सीरीज़ दे रहे हैं। दस प्रश्नों में से आप लोगों के कितने प्रश्न जो हैं उसके करेक्ट आप लोग का आंसर दे रहे हैं, ये अपने आप को पहले आप लोग खुद ही सेल्फ चेक करिए। इससे आप लोगों को ये क्लियर हो जाएगा कि आप लोगों की प्रिपरेशन जो है, तैयारी जो है वो किस लेवल पे है। ये प्रश्न जो हैं वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इसी तरीके से कुछ क्वेश्चन को डिफरेंट पूछ दिए जाते हैं, क्योंकि हर साल सेम रिपीटेड क्वेश्चन तो पूछ नहीं सकते हैं। इसलिए जो भी क्वेश्चन बनते हैं उनके लिए जो रिलायबल पुस्तकें होती हैं, विश्वसनीय पुस्तकें होती हैं, उनसे क्वेश्चंस को बनाया जाता है ताकि स्टूडेंट्स को ये चेक किया जा सके कि हाँ उनकी तैयारी जो है वो किस लेवल की है या उनकी अंडरस्टैंडिंग लेवल कितनी है। क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के पूछ देंगे और उसी से आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल का जो पता है वो लग जाता है। ओके, तो हम लोग पहले प्रश्न को डिस्कस करेंगे, उसके बाद से आप लोग इस पे अपने आंसर खुद सेलेक्ट करिएगा कि कौन से हैं और लास्ट में हम लोग इसके आंसर को डिस्कस कर लेंगे कि कौन सा है। प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है आज का, sociology ऑफ the family नामक कृति किसकी है? ये एक बुक है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है और हो सकता है कि आप लोगों को थोड़ा कंफ्यूजन हो सके क्योंकि फैमिली पे बहुत लोगों ने अध्ययन किया है और फैमिली से related sociology of the family book जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, एम एंडरसन, एफ एंजल यानी फ्रेडरिक एंजल, डी एन मजुमदार या फिर ए एम शाह। तो यहाँ पे आप लोग करेक्ट आंसर चूज करिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, पृथक्करण और अलगाव की प्रवृत्ति का सर्वाधिक विस्तृत और दूरगामी प्रभाव निश्चित रूप से जाति प्रथा है। यह एक कथन है और यह कथन जो है वो किस विचारक के द्वारा कहा गया है ये आप सभी को बताना है। जैसा कि आप लोग इस जो कथन है उसमें देख सकते हैं कि जाति प्रथा को किस प्रकार से परिभाषित किया गया है। तो पृथक्करण और अलगाव की प्रवृत्ति का सर्वाधिक विस्तृत, सबसे ज़्यादा विस्तृत और दूरगामी प्रभाव के रूप में किसने कहा है? तो ये इसका करेक्ट आंसर आप लोग खुद सेलेक्ट करिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, द कास्ट सिस्टम नामक कृति किसकी है? ये भी अपने आप में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है और ये आखिर में कौन से ऐसे पर्सन है या थिंकर हैं जिन्होंने इस बुक को लिखा है? तो चार ऑप्शन है, भीमराव अंबेडकर, राम मनोहर लोहिया, इरावती कर्वे या फिर मजुमदार। अगला प्रश्न देखते हैं, जाति के उन्मूलन के लिए किस विचारक का सूत्रात्मक तरीका रोटी और बेटी था? ये अपने आप में एक यूनिक क्वेश्चन है, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग जरूर याद रखिएगा। की टर्म ही रोटी और बेटी है। इसमें चार ऑप्शन है, भीमराव अंबेडकर, इरावती कर्वे, राम मनोहर लोहिया या फिर जीएस घुरिये। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, द पॉलिटिक्स ऑफ अनटचेबिलिटी नामक कृति किसकी है? यहाँ पे अनटचेबिलिटी टर्म आता है, अनटचेबिलिटी से यहाँ पे बहुत सारे थिंकर्स हैं जिनका नाम जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, राम मनोहर लोहिया, भीमराव अंबेडकर, ओवन लिंच या फिर डेविड हार्डीमैन। इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है ये आप लोग सेलेक्ट करिएगा। और 86 अर्थात आज का छठा जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं हम लोग। समुदाय का कोई वर्ग, समुदाय का कोई वर्ग जो किसी भी अन्य वर्ग के साथ अपने संबंधों को नकारता है, एक वर्ग ये हो गया, एक वर्ग ये हो गया, इस वर्ग का इस वर्ग से कोई संबंध नहीं है, अपने संबंधों को नकारता है और अपने समुदाय के अतिरिक्त किसी भी अन्य व्यक्ति के साथ न तो वो विवाह कर सकता है, मैरिज भी नहीं कर सकता है और न ही साथ में खा पी सकता है। ये जाति की परिभाषा जो है वो किसके द्वारा दी गई है? तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कथन है जाति के बारे में। तो इसमें से चार ऑप्शन है, भीमराव अंबेडकर, डेविड हार्डीमैन, नेसफील्ड या फिर मजुमदार। ये कथन जाति के बारे में किसके द्वारा किए कहा गया है या फिर परिभाषित किया गया है जाति को इस रूप में, ये आप लोग बताइएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जाति की दो विशेषताएं, अंतरजातीय विवाह पर निषेध यानी दूसरे जातियों में विवाह नहीं कर सकते हैं, और स्वजनन द्वारा सदस्यता, जिस जाति में हम जन्म लेते हैं उसी जाति में हमारी सदस्यता मृत्यु पर्यंत चलती रहती है, हम जाति को नहीं बदल सकते हैं। यह किस विचारक ने बताया है कि जाति की ये दो विशेषताएं होती हैं, अंतर्जातीय विवाह पर निषेध और स्वजनन द्वारा सदस्यता। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, केतकर, घुरिये, कर्वे, इरावती कर्वे की बात हो रही है और मजुमदार।
इन चारों में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है वह आप लोग सोच के बताइएगा। कुट्टम क्या है? यहाँ पे एक टर्म आता है कुट्टम। कुट्टम आखिर में होता क्या है? तो ये एक वंश है या फिर ये एक कुल है या फिर गोत्र है या फिर जाति है। तो कुट्टम क्या है? अगर आप लोग कुट्टम के बारे में नाम सुने हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं, अभी हम लोग इस प्रश्न पे डिस्कस कर लेंगे। ओके, अगला प्रश्न है कि sociology ऑफ किनशिप नामक कृति किसकी है? ये एक बुक है और यहाँ पे चार राइटर्स हैं या थिंकर्स हैं, पैट्रिसिया ओबेराय, इरावती कर्वे, लीला दुबे या फिर शोभिता जैन। इन चारों में से किसने लिखा है sociology ऑफ किनशिप? और आज का आखिरी प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के सरयू पारी ब्राह्मण पर किसने अध्ययन किया है? यहाँ पे आप लोगों को ये प्रश्न देख के समझ में आ रहा होगा कि किस प्रकार से प्रश्न को थोड़ा सा घुमा के अगर पूछ दिया जाए तो हमें उसका आंसर बहुत ही कंफ्यूजिंग हो जाएगा। ये चारों नाम आप लोगों को पता है, लुई ड्यूमोंट, आर के मुखर्जी यानी राधा कमल मुखर्जी, योगेंद्र सिंह या फिर डी एन मजुमदार। ये चारों ऑप्शन आप लोगों को पता है, चारों लोगों के बारे में आप लोगों को पता है, लेकिन इसका आंसर आप लोग ज़रूर बताइए कि उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर ज़िले के सरयू पारी ब्राह्मण पर किसने अध्ययन किया था। सपोज अगर एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछ दिए जाएं तो ये पूरे के पूरे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो जाते हैं कि अरे ये तो हमें समझ में ही नहीं आया कि आखिर में इस तरीके का कभी हम लोगों ने देखा नहीं, समझा नहीं, ये प्रश्न कहाँ से पूछ दिया है। अब मैं ये दावे से कह सकती हूँ कि आप लोगों को कभी भी एमसीक्यू के जो बुक्स मिलते हैं मार्केट्स में उसमें इस टाइप के क्वेश्चन पक्का नहीं मिलने वाले हैं। तो इसका जो ऑप्शन है ये आप लोग पहले चूज करिए, लास्ट में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। ओके, अब हम लोग पहले प्रश्न पे चलते हैं और वहाँ से हम लोग डिस्कस करते हैं। Sociology ऑफ द फैमिली नामक कृति किसकी है? तो ये बुक जो है sociology ऑफ द फैमिली, ये बुक लिखी गई है एम एंडरसन के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथक्करण और अलगाव की प्रवृत्ति का सर्वाधिक विस्तृत और दूरगामी प्रभाव निश्चित रूप से जाति प्रथा है, यह कथन किस विचारक का है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है भीमराव अंबेडकर। ये कथन भीमराव अंबेडकर के द्वारा कहा गया है कि पृथक्करण और अलगाव की जो प्रवृत्ति है इसका सर्वाधिक विस्तृत और दूरगामी प्रभाव अगर हम देखें तो ये निश्चित ही जाति प्रथा है। उन्होंने ऐसा कहा भी था कि देश में इतनी सारी जातियां हैं, विभिन्न जातियां हैं और सबके अपने अपने तौर तरीके हैं, सब एक दूसरे से अपने आप को उच्च या निम्न कैटेगरी में रखती हैं, फिर हम ये कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि इतनी हजारों जातियों के साथ, जिनमें कि एक स्ट्रैटिफिकेशन देखने को मिलता है, एक स्तरीकरण देखने को मिलता है, ऊंच नीच की भावना देखने को मिलती है, और इन सभी के साथ हम कैसे कह सकते हैं कि जो पूरा देश है वो एकता के सूत्र में बंध सकता है। तो ये जो विचार है ये भीमराव अंबेडकर के हैं। ओके, अगला प्रश्न है the caste system. The caste system नामक कृति किसकी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है राम मनोहर लोहिया। यहाँ पे एक ये भी हम लोग इग्नू के बुक में राम मनोहर लोहिया के बारे में भी पढ़ते हैं, क्योंकि इन्होंने भी सामाजिक जो समस्याएं रही हैं उनके बारे में भीमराव अंबेडकर की ही तरह बहुत सारे योगदान दिए हैं। ओके, इन्होंने बहुत सारे जो सामाजिक समस्याएं रही हैं या हमारी कुप्रथाएं हैं उनको समझने में, उनको दूर करने में अपने बहुत सारे विचार को प्रस्तुत किया है। तो द कास्ट सिस्टम नामक बुक जो है वो राम मनोहर लोहिया के द्वारा लिखा गया है। जाति के उन्मूलन के लिए किस विचारक का सूत्रात्मक तरीका रोटी और बेटी है? ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ। और इसमें जो की टर्म है रोटी और बेटी, ये समझने की ज़रूरत है। ये अपने आप में सिर्फ दो आप लोगों को वर्ड दिख रहा है, रोटी और बेटी, लेकिन इसका अर्थ बहुत ही व्यापक है, उसको अभी हम लोग समझेंगे। ये बुक जो है वो राम सॉरी ये जो आ, इन्होंने रोटी और बेटी का जो कॉन्सेप्ट दिया था ये राम मनोहर लोहिया के द्वारा दिया गया था। और आखिर में रोटी और बेटी है क्या, ये समझते हैं। तो इन्होंने कहा था कि जाति के उन्मूलन के लिए, अर्थात हमें ये जो समाज में जाति व्यवस्था दिख रही है, अगर इसकी कड़ी को हमें कमज़ोर करना है, हटाना है, उन्मूलन करना है इसका, तो इसके लिए हमें दो ही तरीके दिखते हैं, रोटी और बेटी। रोटी और बेटी का अर्थ यह है, रोटी अर्थात ये है कि हम सभी जातियां जो हैं वो एक दूसरे के साथ अपना भोजन शेयर करें। अर्थात जो ये एक होता है कि उच्च जातियां हैं वो निम्न जातियों के साथ खाना नहीं खा सकती हैं बैठ के, या निम्न जातियों की इतनी हिम्मत नहीं है कि उनके साथ में बैठ के खाना खा सके। तो ये जो एक निषेध वाली सिस्टम देखने को मिलता है, ये राम मनोहर लोहिया कहते हैं कि रोटी का जो सिस्टम है वो हमें लाना पड़ेगा, यानी कि भोजन जो है वो हम सभी को साथ में करना पड़ेगा। और बेटी, बेटी का अर्थ ये निकलता है कि हमें अपनी बेटियों का विवाह दूसरी जातियों में करना पड़ेगा, तभी हम जाति के उन्मूलन के बारे में सोच सकते हैं। तो ये रोटी और बेटी का जो कॉन्सेप्ट है वो राम मनोहर लोहिया के द्वारा दिया गया था।
ओके, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, द पॉलिटिक्स ऑफ अनटचेबिलिटी। ये बुक जो है आप लोगों को अगर अनटचेबिलिटी टर्म आएगा तो आप लोगों के मन में ये आ सकता है कि भीमराव अंबेडकर की ये बुक हो सकती है, या फिर राम मनोहर लोहिया की भी हो सकती है, या फिर आ, पिछड़े या अपेक्षित जो वर्ग है उस पर डेविड हार्डीमैन का भी रहा है कार्य। लेकिन ये बुक जो है वो ओवन लिंच के द्वारा लिखा गया है। तो सिर्फ लिंच से आप लोग याद रखेंगे तो भी इनफ है। तो द पॉलिटिक्स ऑफ अनटचेबिलिटी कृति जो है वो ओवन लिंच के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, समुदाय का कोई वर्ग जो किसी भी अन्य वर्ग के साथ अपने संबंधों को नकारता है कि हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है। अब जैसे कि एक कास्ट कोई भी है तो उस वो बोलेंगे कि हमारा दूसरे कास्ट से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं होता है, ना हमारे पैतृक संबंध होते हैं, ना हमारा वंश परंपरा मिलता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो अपने संबंधों संबंधों को नकारता है और अपने समुदाय के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति के साथ न तो वो विवाह कर सकता है और न ही साथ में खा पी सकता है। तो ये भी चीज़ देखने को मिलती है कि विवाह भी नहीं कर सकते हैं और बहुत ऐसे कंडीशन में देखने को मिलता है कि भोजन भी साथ में नहीं करते हैं। तो जाति की यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? ये परिभाषा जो है वो नेसफील्ड के द्वारा दी गई है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, ये अपने आप में एक इम्पॉर्टेंट कथन है। ओके, अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, जाति की दो विशेषताएं अंतरजातीय विवाह पर निषेध और स्वजनन द्वारा सदस्यता। स्वजनन द्वारा सदस्यता अर्थात जन्म के साथ ही हमें जाति की सदस्यता मिल जाती है और अंतरजातीय विवाह पर निषेध अर्थात हम दूसरी जातियों में विवाह नहीं कर सकते हैं। जाति की ये दो विशेषताएं जो हैं वो केतकर के द्वारा दी गई हैं। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, ये भी अपने आप में इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुट्टम क्या है? कुट्टम अपने आप में एक ऐसा टर्म है जो कि आप लोग जब समाजशास्त्र को हम पढ़ते हैं और जब हम जातियों के बारे में, उपजातियों के बारे में या उनकी जो स्पेसिफिक टर्म यूज किए जाते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं तो कुट्टम आता है हमें। तो ये जो है ये एक प्रकार का वंश होता है। और कुट्टम है क्या आखिर में, तो ये बता दिया मैंने, वंश है। ये जो तमिलनाडु, इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता देती हूँ। तमिलनाडु में जो प्रमलाई प्रमलाई कल्लर उपजातियाँ होती हैं, इनमें जो वंश परंपरा देखने को मिलती है वो पितृसत्तात्मक देखने को मिलती है। ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, वो पितृसत्तात्मक होती है और एक मिनट, यहाँ पे मैं करेक्ट कर देती हूँ, पितृसत्तात्मक होती है। और इसमें जो आ, हमें वंश परंपरा, वही पितृवंशीय जो परंपरा देखने को मिलती है उसी को कुट्टम कहते हैं। और तमिलनाडु के प्रमलाई कल्लर का अध्ययन किसने किया था, तो आप लोगों को अगर पता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देती हूँ, इसका अध्ययन किया था लुई ड्यूमोंट में। तो लुई ड्यूमोंट ने तमिलनाडु के प्रमलाई कल्लर का अध्ययन किया था और वहाँ पे ये स्पेसिफिक वर्ड वो देखते हैं कि कुट्टम यूज किया जाता है, पितृसत्तात्मक वंश परंपरा जो वहाँ पे देखने को मिलती है प्रमलाई कल्लर में। तो ये भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। हालांकि सिर्फ अगर कुट्टम पूछा जाए तो आप लोग वंश लिख सकते हैं। कुट्टम किससे संबंधित है तो ये भी आप लोगों को मैंने बता दिया, प्रमलाई कल्लर जो जातियां होती हैं उनसे संबंधित है। इसकी आ, कौन सी आ, हमें परंपरा देखने को मिलती है, पितृसत्तात्मक या फिर मातृसत्तात्मक, तो पितृसत्तात्मक होती है। इसका अध्ययन लुई ड्यूमोंट ने किया था और ये तमिलनाडु में पाई जाती हैं। तो कुछ फैक्ट्स इस प्रश्न से जुड़े हुए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, sociology ऑफ किनशिप नामक कृति किसकी है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है लीला दुबे। ये लीला दुबे के द्वारा लिखा गया है। चूँकि प्रश्न में बहुत बार चाहे नेट का पेपर हो चाहे और भी दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं तो उसमें लीला दुबे से भी संबंधित प्रश्न पूछ दिए जाते हैं। तो यहाँ पे एक इनकी इम्पॉर्टेंट बुक है sociology ऑफ किनशिप, ये आप लोग याद रखिएगा। और आज का आखिरी प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के सरयूपारी ब्राह्मण पर किसने अध्ययन किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो लुइस ड्यूमोंट है। यहाँ पे आप लोगों को एक बात सोच के आश्चर्य हो रही होगी कि जहाँ पे लुइस ड्यूमोंट ने उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे जगहों पे अध्ययन किया है, इन्होंने गोरखपुर के भी कुछ एरिया में भी अध्ययन किया है, वहीं पे ये आप लोग सोच सकते हैं कि तमिलनाडु के प्रमलाई कलर, जो कि अभी प्रीवियस क्वेश्चन हम लोग डिस्कस किए, तो इन्होंने तमिलनाडु में या ये कहें कि दक्षिण भारत में भी इनका काफ़ी कुछ अध्ययन रहा है। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होइएगा। आर के मुखर्जी मैंने ऑप्शन में इसलिए डाला था क्योंकि ये लखनऊ यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए रहे हैं, तो हो सकता है कि आप लोगों को कन्फ्यूजन हो जाए, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा कि उत्तर प्रदेश की जो मिर्ज़ापुर जिले के सरयूपारी ब्राह्मण है, इस पर लुई ड्यूमोंट का अध्ययन है।
उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को आज के प्रश्न जो है वो आपके जो एग्ज़ाम आने वाले हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। और यदि आप लोगों को लगता है कि थोड़ा भी मेरे लेक्चर से आप लोगों को मदद मिलती है तो आप लोग लाइक कर ज़रूर किया करिए, कमेंट करके हमें बताया करिए, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर किया करिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें। तो आप लोग अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर किया करिए। यहाँ पे आप लोगों को जो अदर्स प्लेटफॉर्म है उससे एक डिफरेंट कंटेंट मैं देने की कोशिश करती हूँ, जो कि आप लोगों की जो नॉलेज है उसको और ज़्यादा रिच करें, इन्हेंस करें। धन्यवाद।